नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि हमें दूसरों से क्या अपेक्षाएं नहीं रखनी चाहिए। हम दूसरों से अपेक्षा बहुत कर लेते हैं, तो क्या-क्या नहीं रखना चाहिए वो हम इस वीडियो में बताएंगे। अक्सर हमारे दुख हमारी गलत अपेक्षाओं का परिणाम होता है। गलत लोगों से गलत अपेक्षा रखना न सिर्फ दुख देता है बल्कि दूसरों से हमारे संबंध और बातचीत पर भी असर डालता है। अनावश्यक तनाव होगा, झुंझलाहट होगी और कुछ नहीं होगा। तो क्या-क्या अपेक्षा नहीं करनी चाहिए ये मैं आपको बताने जा रहा हूं। हमारी अपेक्षा ही हमारे दुखों का कारण बनती है। एक बार आप भी शांत होकर वो सारी चीजें आप समझिए जो मैं आपको बताऊंगा कि देखिए मैं कहां पे गलत हूं, मैं क्या गलत कह रहा हूं। पहली अपेक्षा जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो ये है कि भाई हम अपेक्षा करते हैं कि कोई भी हमारी बातों से सहमत हो, हमारी हर बात से, हर विचार से सहमत हो। हर इंसान की सोच, धारणा और समझ अलग-अलग होती है, इसलिए जरूरी नहीं है कि सभी लोग आपकी हर बात से या हर विचार से सहमत हों या हमेशा आपका समर्थन करें। यहां तक कि आपके माता-पिता, आपके परिजन, आपके सबसे अच्छे दोस्त, पति या पत्नी आपकी हर एक बात से सहमत हो। लोगों का आपकी हर बात पर सहमत नहीं होने का मतलब यह भी नहीं है कि वो आपको नीचा दिखाना चाहते हैं या फिर आपकी परवाह नहीं करते हैं। हो सकता है कि उनके पास आपसे बेहतर सॉल्यूशन हो। कुछ लोग जानबूझकर भी आपसे सहमत नहीं होना चाहते हैं, इसलिए दूसरों से हमेशा ये उपेक्षा, सॉरी ना उपेक्षा नहीं, अपेक्षा, दूसरों से हमेशा ये अपेक्षा मत रखिए कि वो आपसे, आपकी हर बात से एज it is, जैसे को तैसा सहमत हो जाएंगे। आप किसी से ये अपेक्षा मत कीजिए कि भाई सम्मान दो, सब मुझे सम्मान दें। देखिए, सच्ची ताकत शरीर और मांसपेशियों की नहीं होती है, आत्मा और दृढ़ शक्ति की होती है। व्यक्ति में खुद पर विश्वास रखकर अपने सोचे हुए के अनुसार काम करने की इच्छा शक्ति होनी चाहिए। दूसरे आपके आदर करें ऐसा ना सोचें, खुद से प्यार करें। दूसरों से ज्यादा खुद से अच्छा बर्ताव करना जरूरी है। खुद को खुश रहने के मौके दें।
आप ये भी अपेक्षा मत कीजिए कि वे मुझसे प्यार करेंगे, कोई भी सामने वाला। हो सकता है कि कोई एक व्यक्ति आपको नहीं चाहता हो, पर किसी दूसरे को आप बहुत प्रिय लगते हो, तो अपना समय उन लोगों को दें। याद रखें, भले ही आपका व्यवहार बहुत अच्छा हो, पर सबको खुश नहीं कर सकते आप। मुस्कुराएँ, उन्हें नजरअंदाज करें और आगे बढ़िए, यही लाइफ है। कभी मत उपेक्षा करें, वही कभी मत ये अपेक्षा मत कीजिए कि कोई आपके अनुसार काम करेगा, ये अपेक्षा नहीं रखनी है आपको। हर व्यक्ति का काम करने का अपना एक अलग तरीका होता है, अलग पसंद होता है और उसी के अनुसार हर आदमी काम करता है अपने हिसाब से। अब अगर हम उनसे ये अपेक्षा रखें कि जैसा हम चाहते हैं वैसा ही काम करें, तो ये संभव नहीं है। माता-पिता अपने बच्चे से यह अपेक्षा रखते हैं कि उनके अनुसार पढ़ाई करे। पूरी फिल्म थ्री इडियट उसी पे बनी है। माता-पिता चाहते हैं कि भाई हमारे हिसाब से करियर बनाए, बुढ़ापे में उनका सहारा बने, पर उनका टैलेंट डिफरेंट तरह का होता है आज के बच्चों का। थ्री इडियट उसका जीता जागता उदाहरण है, तो इसके लिए मुझे कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। दूसरों से यह अपेक्षा नहीं करना चाहिए कि वे बिल्कुल परफेक्ट होंगे या कोई गलती नहीं करेंगे। दुनिया का हर इंसान किसी न किसी चीज के लिए संघर्ष कर रहा है, कोई भी परफेक्ट नहीं है, कुछ ना कुछ कमियाँ सभी में होती हैं। तो ऐसा भी कोई नहीं है जो गलतियाँ ना करता हो। थोड़ी बहुत गलती हर किसी से होता ही है और गलतियाँ करने के बाद ही इंसान सीखता है और अपने आप को पहले से बेहतर बनाता है। तो बिल्कुल अपेक्षा ना रखें कि वो बिल्कुल परफेक्ट हो या कभी गलतियाँ ही नहीं करे। हम अपने बच्चों से भी एक्सपेक्ट करते हैं, कभी कभी भड़क जाते हैं, मार देते हैं। जैसा मैं कहूँ वैसा काम करें, ये भी अपेक्षा नहीं रखना चाहिए। दूसरों को प्यार करने का अर्थ ये भी है कि आप दूसरों को अपनी पसंद का काम करने की आज़ादी दीजिए। जब दूसरों से यह अपेक्षा करना बंद कर देते हैं कि वे बिल्कुल आपके मन मुताबिक काम करें, तब उनके काम की प्रशंसा अधिक बेहतर ढंग से कर पाते हैं। लोगों को जो वे हैं उसके लिए प्यार करें। सेम चीज़ अपने ऊपर सोचो कि आप भी तो सबकी बातें नहीं मानते हो ना, आप भी तो सबको प्यार नहीं करते हो। हर व्यक्ति में खास गुण होते हैं, सिर्फ धैर्य रखकर उन गुणों को देखने की जरूरत होती है। दूसरे हमेशा प्रसन्न दिखाई दे, ऐसी भी आप अपेक्षा नहीं रख सकते हैं। जैसे आप जीवन की कई परेशानियों से घिरे हैं, वैसा ही सामने वाला भी कई परेशानियों से घिरा रह सकता है। हर समय ठीक रहे जरूरी नहीं है, सबका मूड हमेशा अलग रहता है। इसलिए अपनी तरह दूसरों को भी उनकी आशा, निराशा, सफलता और संघर्ष के साथ स्वीकार कीजिए।
लोगों का अपना लाइफ स्टाइल होता है, अपना जीने का तरीका होता है। तो आप ये अपेक्षा नहीं रखें कि भाई आपने बोला है तो बदल जाएँगे। आदमी का जो नेचर होता है, इतना जल्दी बदलना आसान नहीं होता है। किसी के लिए खुद को बदल पाना बहुत मुश्किल काम है। हाँ, कुछ लोग गलत आदतें या गलत काम छोड़कर दूसरों को खुशियाँ दे सकते हैं, लेकिन किसी के लिए पूरी तरह बदल जाना बहुत मुश्किल है। कुछ लोग अपने ईगो के कारण भी अपने आप पे चेंज नहीं करते हैं। कुछ लोग की अपेक्षाएँ ही बेवजह होती हैं, बेमतलब होता है। जैसे घर परिवार या रिलेशनशिप में कुछ लोग ये अपेक्षा रखने लगते हैं कि भाई उन्हीं के हिसाब से सोएँ, उठें, कपड़े पहने, उसी के हिसाब से बात करें, संभव नहीं है। तो ये अपेक्षा बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, कभी नहीं। किसी से आप ये अपेक्षा मत कीजिए कि वो आपको हमेशा खुश रखें। सच्ची खुशी हमेशा अपने अंदर होती है। अगर आप बाहर खुशी की तलाश करोगे तो सिवाय दुख के और कुछ नहीं मिलेगा। आप दूसरों से अपेक्षा नहीं रख सकते कि सभी लोग आपको खुशियाँ दें या कोई आपको आपको जिंदगी भर खुश रख सके। दूसरे लोग या जिसे आप चाहते हो वो हमेशा वो काम नहीं कर सकते जो आपको खुशी दे। ये संभव नहीं है हर किसी के साथ। आप भी सबको खुश नहीं रख सकते हो। दूसरे से तुरंत बदलने की अपेक्षा तो करना ही मत। किसी के या किसी को तुरंत बदल पाना संभव नहीं होता है। या तो आप लोगों को स्वीकार करना सीखें, अन्यथा उन पर अपनी निर्भरता को कम करें। अक्सर जब आप दूसरों को बदलने का प्रयास करते हैं तो वे नहीं बदलते, पर जब आप यह कोशिश नहीं करते और उन्हें अपना सहयोग और आज़ादी देते हैं तो और अधिक बेहतर ढंग से बदलते हैं। दूसरे जो लोग हैं, मेरी हर बात को समझे, मेरी बात को समझो, ये बात भी अपेक्षा नहीं करनी चाहिए। दूसरे आपको समझे इसके लिए जरूरी नहीं कि आप उनके साथ अपने विचारों को बांटें। दूसरे आपको समझे इसके लिए जरूरी है कि आप उनके साथ अपने विचारों को बांटिए। जीवन में दूसरों से नियमित और प्रभावी ढंग से बातचीत करते रहना जरूरी होता है। जब तक आप बताएँगे नहीं, अपनी मनसा को स्पष्ट नहीं करेंगे, तब तक दूसरों से बहुत अपेक्षा रखना सही नहीं है। प्यार का भी एक्सपेक्टेशन मत कीजिए आप कि हमेशा प्यार करेंगे। सम्मान भी एक्सपेक्ट मत करो कि आपको हमेशा सम्मान देंगे, और ना तो ये समझो कि वो आपको समझें। क्यों समझेंगे आपको?
और कभी भी यह अपेक्षा आज के युग में नहीं रखनी चाहिए कि वो हमेशा आपका साथ देंगे। अगर आपकी जिंदगी में कोई इंसान है जो हमेशा आपका साथ दे, जो आपके हर सुख दुख में आपके साथ रहे, जो आपके लिए किसी भी समय तैयार रहे, तो इससे बड़ी खुशनसीबी आपके लिए भला और क्या हो सकता है। लेकिन आज के समय में इस तरह का इंसान मिलना बहुत मुश्किल है, और अगर मिलता भी है तो लोग उसकी कद्र नहीं करते। आज के समय में हर कोई किसी ना किसी मतलब से आपके पास आता है। जैसे उसका मतलब पूरा हुआ वो आपको छोड़कर चला जाएगा, चाहे वो परिवार हो, चाहे मित्र हो, चाहे रिश्तेदार हो। तो इस तरह का एक्सपेक्टेशन आप किसी से ना करें। कभी किसी से ये अपेक्षा मत रखो कि वो कभी ना बदले। क्या आप आज भी वैसे ही हैं जैसे दो साल पहले थे? क्या आज भी आपकी सोच, आपकी ख्वाहिशें, आपके शौक ऐसे हैं जो दो साल पहले थे? नो, नहीं रहता, बदलता रहता है। तो फिर हम दूसरे से अपेक्षा कैसे कर सकते हैं कि वे कभी नहीं बदलेंगे, ये पहले जैसा ही रहेगा, ये तो मेरा पुराना दोस्त है। जैसे आप कभी देखते हो भाई वो बड़ा बन गया, अक्षय कुमार बड़ा बन गया, बच्चन साहब बड़े बन गए, भाई वो तो बदल गए, आप कभी उनके दोस्त थे। तो पहले ऐसा कैसे रह सकते हैं? बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं इसमें। तो ये सब जो अपेक्षाएं हैं वो हमें दूसरों से कभी नहीं करना चाहिए। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।